हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA में रिक्रूटमेंट आनी शुरू हो चुकी है। आप अपने ज़िला में अगर अप्लाई करने से वंचित रह जाते हो, उसके लिए मैंने इसका एक उपाय ढूंढा है। आप नीचे कमेंट सेक्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, एक प्लेलिस्ट की लिंक है, जहां पे सारे कस्तूरबा गांधी विद्यालय के जो भी रिक्रूटमेंट आते हैं उसमें नई वीडियो अपलोड होते रहती है। अगर आपने पूरी प्लेलिस्ट की वीडियो नहीं देख रखी है तो हो सकता है कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट से छूट जाओ और आप अपने डिस्ट्रिक्ट में अप्लाई नहीं कर पाओ। तो आने वाले समय में नए नए रिक्रूटमेंट आएगी और नई नई वीडियो उसमें अपडेट होते रहेगी, तो वो जाकर आप ज़रूर देख लें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। उससे पहले आप लोगों को मैं बता दूं, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, कुछ छोटे-छोटे डाउट्स थे जो आपके कंप्लीट नहीं हो रहे थे। तो देखिए, मिनिमम यहाँ पे सत्ताईस रुपये का डाक टिकट मांगा गया है। मैं आपको दिखा देता हूँ क्वेश्चन, एक सेकेंड, यहाँ पे दिया हुआ है। खैर कोई बात नहीं, मैं आपको बता दूं, आप सत्ताईस रुपये का डाक टिकट अगर लगा देते हो तो ठीक है, उससे ज़्यादा का लगा दोगे तो आपका नुकसान है। सत्ताईस रुपये से ज़्यादा आपके खर्च होंगे, उससे ज़्यादा कुछ होने वाला है नहीं। आप तीस के भी पैंतीस के भी डाक टिकट लगा सकते हो। ये तो हुई पहली बात। दूसरी बात, नॉर्मल जो है ये पूछा जा रहा था कमेंट सेक्शन में कि डीएलएड वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं क्या? तो देखिए यहाँ पे स्पष्ट रूप से इन्होंने लिख रखा है बीएड वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। तो ऐसे में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। डीएलएड वाले वो वन टू फाइव और सिक्स टू एट की तैयारी करें, जब भी वैकेंसी आएगी आप तैयारी में लगे रहो। आगे देख लीजिए कुछ और चीज़ें हैं यहाँ पे, मैं आपको दिखा दूँ, वेट ए मिनट। यहाँ से आप देख सकते हो KASTURBA GANDHI BALIKA VIDYALAYA के लिए आपकी जो उम्र सीमा है वो मिनिमम पच्चीस साल होनी चाहिए और मैक्सिमम जो है पैंतालीस साल तक आपका काम चल जाएगा। ओबीसी के लिए तीन साल की छूट, एससी एसटी के लिए जो है पाँच साल की छूट आपको यहाँ पे देखने को मिलती है। याद रखिएगा इस बात को, इस सारी चीज़ों को देख लीजिएगा। सपोज कर ले कि अगर दो कैंडिडेट का अगर भारांक या फिर मेरिट सेम आ जाती है तो ऐसे में क्या होगा, जिसकी उम्र अधिक होगी यानी कि डेट ऑफ बर्थ जो पहले का होगा उनको जो है तवज्जो दी जाएगी। याद रखिएगा इस बात को। चलिए आगे देखते हैं कुछ और चीज़ों को। वैकेंसी कहाँ से आई है? एक्चुअली ये ऑफिशियल वेबसाइट पे अभी तक नहीं आई है। मैंने न्यूज़पेपर की कटिंग से आपको मैं न्यूज़ दे रहा हूँ। आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर एक बार ज़रूर चेक कर, चेकआउट कर लेना। अदरवाइज़ आप जो है अपने आसपास के बुक स्टोर से एप्लीकेशन फॉर्म जो है खरीद सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं वैकेंसी कौन-कौन से पोस्ट के लिए आई हुई है और कौन-कौन इसे अप्लाई कर सकता है और वैकेंसी कहां से आई हुई है।
अगर सैलरी की बात की जाए तो आपको यहाँ पे बाईस हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा, याद रखिएगा। और पूर्णकालिक शिक्षिका में देखिए जो सब्जेक्ट हैं वो है विज्ञान यानी कि साइंस, गणित यानी कि मैथमेटिक्स, भाषा में हिंदी और संस्कृत। इसके अलावा आप यहाँ से देख पाओगे अंग्रेजी यानी कि हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत तीनों की रिक्रूटमेंट आई है। गणित और विज्ञान शिक्षक की रिक्रूटमेंट आई हुई है। आगे देखिए नंबर टू में आपको दिखेगा स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा की रिक्रूटमेंट आई हुई है, कंप्यूटर टीचर की रिक्रूटमेंट आई है, सहायक रसोईया चपरासी की रिक्रूटमेंट आई हुई है। अब देखिए वन बाय वन मैं आपको समझा देता हूं कि वैकेंसी के लिए यहाँ से आप देख पाओगे टैट का पास होना ज़रूरी है। अगर आपने टैट पास कर रखा है तो आप अप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। इसकी आखिरी तिथि कब है? 6 अप्रैल तक आप इसे अप्लाई कर पाओगे। अगर 6 अप्रैल तक आप इसे अप्लाई नहीं करते हो तो याद रखिएगा आपका आवेदन जो है निरस्त कर दिया जाएगा। अगर देर से पहुंचता है तो एलिजिबल आप नहीं होते हो। वेट ए मिनट, मैं आपको फिर से दिखा दूं। और इसके लिए देखिए ऑफिशियल वेबसाइट में आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से आप देख लो W W W dot Moradabad dot N I C dot in से जो है आप जाकर एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हो। अभी नहीं आई है, वेबसाइट नहीं खुल रहा है, बाद में ये ओपन होगा और आप जो है ब्राउज़ करके देख सकते हो। और जिनको एड्रेस के बारे में जानना था तो यहाँ पे देख लीजिए, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी मुरादाबाद के नाम से आपको लेटर भेजना है, जो लिफाफा आप भेजोगे इनके नाम से भेजना है। दूसरी बात, जिस भी डिस्ट्रिक्ट से आप इस वीडियो को देख रहे हैं नीचे कमेंट करके अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम जरूर लिखें, ताकि आपके डिस्ट्रिक्ट से जब भी कस्तूरबा गांधी की भर्ती आए तो वो मैं अपडेट कर सकूं। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटे वाला बटन नहीं दबाया है तो दबा लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने दोस्तों तक शेयर करें। Thank you so much for watching this video. Have a good day.